नमस्ते दोस्तों आप सबका हर्दीक स्वागत हैं आपकी यूट्यूब चनल ग्रीन टीप से नडवाई चनल में फ्रेंड आसके इस वीडियो में चर्चा करेंगे आगली दिन हम कौनसी स्टॉक में पोजिशन बनाएंगे उसी स्टॉक के टेक्निकल आउट्लॉक बाइंग सेलिंग लेवल और स्टॉक प्लोस थार्गेट उस बार में चर्चा करेंगे और पिछले दिन जो मने चर्चा करेंगे उसका रिव्यू देखेंगे तो कॉंसेप्ट में जान से पहले आप लोग को जानकर देना चाहता हूं यह वीडियो में एडिविशन प्रपस बना रहा सेलिंग लेवल एक्जिट हुआ था 782.33 और लेवल एक्जिट होने के बाद नियर फास्ट तर्गेट डान हुआ यहापर हमें टू पॉइंट का प्रपिट हुआ है यानि 780 का लोग बनाया लेकिन फास्ट तर्गेट का जो लेवल था 772 वह हीट नहीं हुआ था 80 का लोग है उनलों का आज नुक्सान हुआ है लेकिन सिर्फ वान पॉइंट का नुक्सान हुआ कैसे क्योंकि फ्रेंड्स मेरा जो वाट्साप ग्रूप है बहा पर जितने सारे मेंबर है सभी को मैं अपडेट किया था कि 783 में स्कॉर अप करने के लिए तो 783 में स्कॉर अप कर दिय है और अगर नुक्सान की तरफ जाते है तो मुझे ऐसा मैस कर सकते हैं मैं आप लोग अपडेट कर दूँगा कब स्कॉर अप करना है उसके बद फ्रेंड्स क्या हुआ हुआ हम आज ग्रावर्ट मार्केट में जुबिलान्ट लाइफ सेलिंग लेवेल एक्जेट होने के ब ओके फ्रेंड्स तो चलिए अगले दिन के लिए कॉनसी स्टॉक चलीका उदे में चर्चा कर लेते हैं तो फ्रेंड्स अगले दिन के लिए मैंने पेहले 1,50 धे ब्रैज को पॉजितिव ब्रेक आऊट किया था और आज 200 days को भी positive breakout किया इस गिरावट market में भी आज Tata Steel पेहले कितने का low बनाया था फ्रेंस शाया लगबग 608 का low बनाया था low बनाने के बाद 605 का शायद low बनाया 605 low बनाने के बाद फ्रेंस इसमें इतना उचाल आई यह 200 days को भी positive breakout किया तो reason का है फ्रेंस गिरावट market में दो दिन पेहले 150 days closing price को positive breakout किया और आज भी गिरावट market में 200 days की closing price को positive breakout क्या है और आज असा-खासा उसमें एक movement हुआ है उपर की तिरब और क्या reason है फ्रेंस इसको select कंडी की देखिए इसको select कंडी के reason हम बता देते हैं फ कि देखिए फ्रेंस यहां पर तो फ्रेंस टाटा स्टिल को आप लोग देख रहे हैं उपर की तरफ एक red color का horizontal line है और निची की तरफ एक red color का horizontal line है देखिए आज जो है इस red color के horizontal का जो ट्रेंड लाइन है इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जल ट्रेंड कर रहा था उसको positive breakout किया लेकि फाइनाली क्या हो फ्रेंस इस अप्रेंड में जो एक horizontal line हमने ड्रो किया इस level के नीचे trade किया है और इसके नीचे ही close हुआ है तो फ्रेंस आप लोग यहां पर देख रहे हैं कि उपर की तरफ जो horizontal line हमने यहां पर ड्रो किया जो level यहां पर है 620.90 अगली दिन जैसे इ gap आप में open हुए थे और gap आप में open होने के बाद gap आपका जो open level है उस open level को अगर अगली दिन यानि यह Tuesday breakdown करते है तो हम obviously नीचे की तरफ गिरावट देखेंगे कि अभी stock की price जो है बुलिंजर वेंड के middle वेंड के नीचे trade कर रहा है तो friends यहां पर हमने दो trend line ड्रो किया एक gap आप में जो open हुआ था हूँ इस gap आप open price के नीचे जैसे breakdown करते हैं तो हम गिरावाट देखेंगे और आज जिस level को positive breakout किया था और उसको पर sustence कर नहीं पाए उसके नीचे यह close हुआ है और finally बुलिंजर वेंड के middle वेंड के नीचे close हुआ है तो आगले दिन जैसे इस अप पर की तरब उच्छाल देखेंगे तो चलिए फ्रेंज कोई बात नहीं हम लेवल की सबसे टेट करेंगे बजार को देखते हुए टेट करेंगे चलिए अब हम बाइंग लेवल और सेलिंग लेवल देख लेते हैं तो फ्रेंज अगले दिन टाटा स्टिल का बाइंग लेवल रहेगा 624.78 स्टाप लोस रहेगा 608 फ़ास टर्दरगे रहेगा 6627.80 एन 6 तर्गेट रहेगा 656.49 सेलिंग लेवलरेगा 605.17 स्टाप लोस रहेगा बाइनग 21.95 फ़ास थार्गेट 602.15 एन 6 तर्गेट 573.46 त लेट करने का रीजन है फ्रेंट्स में सबसे ज़्यादा प्राइस एक्षन को फूलो करता हूं कि इंडिकेटर जो है पहले प्राइस उपर जाएगा उसके बाद इंडिकेटर आपको सिगनल देगा कि हाँ अभी यह उपर जा रहा है और जब इंडिकेटर सिगनल आपको अगर आप लोग जिरुदा में डीमाट अकाउंट ओपिन करना चाते हैं तो डेस्क्रिशन में देगे लिंक पर क्लिकर के अकाउंट ओपिन कर सकते हैं फाइद है क्या होगा फ्लैट्बूक इस्टोंटरबीस अधिक जानकर के लिए मुझे कॉंटर्ट कर सकते हैं और अग अगरी कॉल मेरा कॉल एक्जिवेटर और तार्गेट भी हो चुगा था आज टाटा स्टेल भी मैंने प्रोवाइट किया था अपनी पेट क्लाइन को तो फ्रेंड्स आसके लिए इतना सही वीडियो एक निकले दने बाद थैंक्स पर वाचिंग जाहिंद